दोस्तों आमतौर पर एलईडी बल्ब 60 वोल्ट पर भी अच्छे से ग्लो करता है, मगर दोस्तों यह जो एलईडी बल्ब है वह 60 वोल्ट डीसी मिलने पर भी डिम जल रहा है। तो चलिए दोस्तों मैं आप लोगों को इसका डीसी आउटपुट वोल्ट चेक करके दिखा देता हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं इसमें 62 डीसी वोल्ट हमें मिल रहा है, फिर भी यह डिम जल रहा है। तो दोस्तों ऐसा क्या कारण है जिस कारण से हमारा एलईडी बल्ब 62 वोल्ट मिलने के बाद भी डिम जल रहा है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आपके एलईडी बल्ब में इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है या डिम जल रहा है तो मैक्सिमम चांस यह हो सकता है कि आपके एलईडी बल्ब का आईसी खराब हो चुका हो। और यदि आईसी खराब है तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके बल्ब का आईसी ही खराब है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में मैं आप लोग को सारी बातें बताने वाला हूं और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। दोस्तों हम यहाँ पर इसका डीसी आउटपुट वोल्ट दोबारा चेक कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें 63 डीसी वोल्ट हमें मिल रहा है। तो हम इसको पहले बाहर निकाल लेते हैं और इसके बाद हम इसके जो एसएमडी एलईडी है उसको चेक करेंगे। तो उसके लिए हम 9 वोल्ट का बैटरी लेंगे इस तरह का। और मगर दोस्तों हम यहाँ पर इस तरह का हमारे पास बैटरी है जिसके थ्रू हम इसके सारे एलईडी को चेक करेंगे। दोस्तों क्या होता है कि कभी-कभी कोई एलईडी डैमेज हो जाता है जिस कारण से भी हमारा बल्ब डिम जल सकता है। तो इसलिए हम इसके सारे एलईडी को इस तरह से चेक कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पर इसके सारे एलईडी को चेक कर लिया, मगर दोस्तों इसमें कोई भी एलईडी खराब नहीं है। तो इस प्रकार से हम कंफर्म हो गए कि इसका प्रॉब्लम एलईडी में नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इसके सर्किट को बाहर निकालेंगे। तो इस तरह से इसका जो बी ट्वेंटी टू है दोस्तों उसे निकाल लेते हैं और उसके बाद एक स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसका जो हीट सिंक है उसे धकेल कर बाहर निकाल लेंगे। और इसके बाद हम इसका सर्किट है उसे बाहर निकालेंगे। तो प्रेस करेंगे यहाँ से, तो ये जो सर्किट है दोस्तों वह बड़ी आसानी से यहाँ से निकल जाता है। तो दोस्तों हमने इसका सर्किट है उसे निकाल लिया। अब हम यह समझेंगे कि किन किन प्रॉब्लम, किन किन कंपोनेंट खराब होने से डिम जल सकता है हमारा बल्ब। तो दोस्तों इसमें जो पीएफ लगा होता है आप देख सकते हैं इसमें पीएफ लगा हुआ रहता है। अगर कभी ये वाला पीएफ खराब होता है तो आपका जो बल्ब है वह डिम जल सकता है। तो दोस्तों जो पीएफ खराब होता है तो आपका बहुत ही काला हो जाता है, मगर उसमें इसमें फ्रेश लग रहा है। और इसके अलावा दोस्तों जो ट्रांसफार्मर होता है वह ख़राब हो जाता है या ड्राई सोल्डर्स हो जाता है, तब भी आपका बल्ब डिम जल सकता है। मगर उस कंडीशन में आपका जो डीसी आउटपुट वोल्ट होता है वह 10, 20, 30 के आसपास ही आता है। और कभी-कभी दोस्तों कैपेसिटर के ख़राब होने पर भी हमारा बल्ब डिम जल सकता है। मगर दोस्तों कैपेसिटर के ख़राब होने से अधिकतर प्रॉब्लम ब्लिंकिंग का आता है। और कभी-कभी ये जो कैपेसिटर होता है वह वोल्ट को ड्रॉप कर देता है, जिस कारण से भी हमारा बल्ब डिम जल सकता है। मगर दोस्तों इसका जो सारे कंपोनेंट है वह फ्रेश लग रहा है, तो इसका मतलब इसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर हमारे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है, अगर सभी कंपोनेंट सही है तो इसका जो आईसी है दोस्तों वह ख़राब हो सकता है, क्योंकि दोस्तों इसका जो सारे कंपोनेंट है वह फ्रेश लग रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, इसका जो आईसी है उसे चेक करेंगे। तो दोस्तों आईसी को कैसे चेक करना है हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर हम पहले एक अलग सा वायर लेंगे और यहाँ पर सप्लाई वायर जोड़ देंगे। और दोस्तों आप जब कभी भी आईसी चेक कर रहे हैं तो आपको एक बात याद रखना है, आप उसे सीरीज बोर्ड में ही चेक करें, आप बिना सीरीज बोर्ड के चेक कभी ना करें। दोस्तों आपको क्या करना है, ये जो आईसी का जो चार इधर चार इधर आठ लेग होते हैं, तो जिस तरफ का जो चार लेग होता है वहाँ पर एक लेग कटा हुआ रहता है या दो लेग एक साथ सोल्डिंग हुआ रहता है। तो आपको क्या करना है, आपको टेस्टर लेना है और जहाँ पर कटा हुआ लेग रहता है वहाँ पर आपको इस प्रकार से शॉर्ट करके देखना है। ऐसा करने से दोस्तों क्या होगा कि आपका एलईडी ग्लो करेगा और साथ ही साथ आपका जो सीरीज बोर्ड है उसका भी बल्ब ग्लो करेगा। अगर आपका बल्ब का आईसी खराब है तो, तो दोस्तों आपको इस प्रकार से पता कर, करना है कि आईसी खराब है या नहीं। तो चलिए दोस्तों हम इस वायर को अपने सीरीज बोर्ड में सप्लाई देंगे यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर सीरीज बोर्ड ले लिया है। अब इसका जो वायर है जो सर्किट में हमने लगाया है उसको यहाँ पर सप्लाई दे देते हैं। अब इसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, जो जिस आईसी का जिस लेग कटा हुआ है वहाँ पर हम इस प्रकार से टेस्टर से शॉर्ट करेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा बल्ब भी ग्लो कर रहा है और सीरीज बोर्ड का बल्ब भी एक साथ ग्लो कर रहा है। इसका अर्थ यह हुआ दोस्तों कि हमारे इस एलईडी बल्ब का आईसी ही खराब है। तो इस प्रकार से आप कंफर्म कर सकते हैं कि आपका एलईडी बल्ब का आईसी खराब है या नहीं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर यह पता कर लिया है कि इसका आईसी खराब हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, क्या हम इसका आईसी चेंज करेंगे? तो दोस्तों आप चाहें तो इसका आईसी चेंज कर सकते हैं और अगर आप नहीं चाहते तो आप किसी दूसरे तरीके से भी इसका रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इस तरह का पीएफ लेना है। तो हम यहाँ पर तीन पीएफ लिए हैं, मगर हमको लगाना सिर्फ एक ही है। तो यहाँ पर हमने एक एक सौ पैंतीस जे चार सौ वोल्ट का लिया है और एक एक सौ पंद्रह जे चार सौ वोल्ट का और एक एक सौ पचपन जे चार सौ वोल्ट का। दोस्तों हमें कौन सा पीएफ लगाना चाहिए, तो यह आप डिपेंड करता है कि आपका एलईडी कितना फ्रेश लग रहा है। तो अगर आपका एलईडी एकदम फ्रेश है तो आप दो सौ पचपन जे चार सौ वोल्ट का भी लगा सकते हैं। अगर आपका एलईडी पहले से खराब कमज़ोर लग रहा है, आपने पहले से शॉर्ट करके चला रहा है, तो आपको कम वैल्यू का ही इसमें पीएफ लगाना होगा। तो दोस्तों आपको पीएफ कहाँ पर लगाना है आप अच्छे से समझ लीजिए। तो सप्लाई का जो पॉइंट होता है वहाँ पर एक इस प्रकार का जो फ्यूज रेजिस्टेंस होता है वह लगा रहता है, तो आप देख सकते हैं। तो वहीं पर आपको जो फ्यूज रेजिस्टेंस लगा हुआ है उसी वाले पॉइंट में आपको पीएफ को सीरीज में जोड़ना है। तो उससे पहले आपको एक काम और करना है, वह काम क्या है कि ट्रांसफार्मर का एक पॉइंट में और जो ब्रिज रेक्टिफायर है उसका पॉजिटिव टर्मिनल में आपको एक जंपर लगाना होगा। तो दोस्तों जो ट्रांसफार्मर का दो लेग होता है, किसी में तीन लेग होता है, तो आपको क्या किस बात में ध्यान देना है, जो आप देख सकते हैं ये जो रेड वाली वायर है जो डीसी आउटपुट का, तो ये जो रेड वाली वायर ट्रांसफार्मर के जिस लेग के साथ जुड़ा हुआ है उस लेग को आपको ध्यान नहीं देना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांसफार्मर का एक लेग इस रेड वाली वायर के साथ जुड़ा हुआ है, तो इस लेग पर आपको ध्यान नहीं देना है। आपको किस लेग से ध्यान देना है, जो ट्रांसफार्मर का जो लेग आईसी के राइट साइड में होता है, तो आप देख सकते हैं इस तरह से रखेंगे तो आईसी सीधा है। तो इस आईसी के राइट साइड में एक लेग है ट्रांसफार्मर का, उस लेग से आपको ब्रिज रेक्टिफायर के जो पॉजिटिव टर्मिनल होता है वहाँ पर आपको एक जंपर लगाना होगा। तो दोस्तों ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है हम आपको दिखा देते हैं, ये भी थोड़ा उल्टा लगा हुआ है। तो दोस्तों ये जो ब्रिज रेक्टिफायर है वह इस तरह से लगा हुआ है, जो कि इस तरह से लगता है। तो हम इसे सीधा इस प्रकार से पकड़ लेते हैं और इसका जो राइट वाला टर्मिनल है दोस्तों वह पॉजिटिव होता है और लेफ्ट वाला नेगेटिव होता है। तो हम क्या करेंगे, ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव और ट्रांसफार्मर का एक लेग जो आईसी के पास है वहां पर एक वायर लेंगे और जंपर लगाएंगे। तो इस प्रकार से हमने छोटा सा वायर ले लिया है। अब इस वायर को ब्रिज रेक्टिफायर के पॉजिटिव में जोड़ दिए हैं। अब इस दूसरे सिरे को हम ट्रांसफार्मर का दूसरा लेग है जो आईसी के पास है वहां पर हम जोड़ देते हैं। तो इस प्रकार से हम एक जंपर लगा दिए। अब हम पीएफ को जो रजिस्टेंस वाला पॉइंट है वहां पर सीरीज में जोड़ दें। अब इसके बाद सप्लाई वाले वायर को हम यहाँ पर जोड़ते हैं इसको टेस्टिंग करने के लिए। तो इस प्रकार से एक वायर को हम सप्लाई वायर में जोड़ दिए और दूसरे वायर को हम पीएफ के एक पॉइंट में जोड़ देते हैं। इस प्रकार से आपको सीरीज में लगा लेना है, आप देख सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर सप्लाई देकर देखते हैं अपने सीरीज बोर्ड में। तो दोस्तों इस प्रकार से आप देख सकते हैं हमारा जो बल्ब है वो अच्छे से ग्लो कर रहा है, अच्छे से वर्क कर रहा है। तो इस तरह दोस्तों अगर आपके बल्ब में इस प्रकार के प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस प्रकार से उसका आईसी ख़राब है या नहीं उसे चेक भी कर सकते हैं और इस प्रॉब्लम को सॉल्व भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अब इस पीएफ को लगाना कैसे है तो आप उसे भी थोड़ा समझ लीजिए। तो आपको इस प्रकार से वायर लगा लेना है आपके बी ट्वेंटी है उसमें, और एक वायर को आपको सीधे आपके सर्किट में जोड़ना है और एक वायर को बी एफ के एक पॉइंट में जोड़ना है। इस तरह से जिस तरह से हमने सप्लाई देकर आपको जलाकर दिखाए थे, तो इस प्रकार से आपको जोड़ लेना है और आपको टेप लगा लेना है क्योंकि इसका जो वायर खुला है तो इस प्रकार से। तो चलिए हम इसको पहले फिटिंग कर लेते हैं और आपको एक बार जलाकर और दिखा देते हैं। तो चलिए हम इसको सप्लाई देते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने बल्ब का रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इस तरह का वीडियो और भी देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।